हेलो दोस्तों, मैं हूं मैनाक और आप सबके लिए लेके आया हूं एक 1200 स्क्वायर फीट का North Facing building plan. तो दोस्तों ये जो Building Plan है इसके प्लॉट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। इसका प्लॉट साइज़ है 33 फीट 5 इंचेस, जैसे कि आप देख सकते हैं, इंटू आपका 47 फीट। तो ये आपका प्लॉट का यहाँ पे साइज़ है। तो और यहाँ पे आपका लेफ्ट साइड से देखिए 6 इंच छोड़ा गया है एंड राइट साइड से आपका 1 फीट 6 इंच छोड़ा गया है। सामने से आपका 3 फीट 3 इंच छोड़ा गया है एंड पीछे से भी आपका 3 फीट 3 इंच सेट बैक छोड़ा गया है बाउंड्री वॉल से डिस्टेंस। तो यहाँ पे Building के बारे में देख लेते हैं। Building का जो एंट्री है वो आप देख सकते हैं, वो East Facing एंट्री यहाँ पे किया गया है। तो यानी कि आपका जैसे यहाँ पे प्लिंथ लेवल अगर पोर्टिको का जीरो पे रहेगा तो आपका इसका प्लिंथ लेवल 2 फीट या 3 फीट पे रहेगा। तो इस पे हम लोग स्टेयर से चढ़ सकते हैं। आपका East Facing यहाँ पे एंट्री है, यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट लगभग यहाँ पे एंट्री किया गया है। एंट्री यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में है। नॉर्थ ईस्ट में आपको पूजा रूम भी है 6 feet 7 inch into 7 feet 6 inch का। यहाँ पे आपको ड्राइंग रूम मिल जाएगा 12 फीट इंटू आपका 7 फीट 11 इंच का। ड्राइंग रूम के साथ साथ ही इधर आपका गेस्ट रूम मिल जाएगा। गेस्ट रूम का साइज 13 फीट इंटू 11 फीट है। ये गेस्ट रूम आपका साउथ ईस्ट कॉर्नर यानी कि अग्नि कोण में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर और एक आपका बेडरूम है। बेडरूम का साइज 14 फीट इंटू 11 फीट है और यहाँ पे आपका टॉयलेट भी है 8 फीट इंटू 6 फीट का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका स्टेयरकेस है। तो यहाँ पे देखिए स्टेयरकेस का तो कोई इंटरनल प्राइवेसी नहीं है, यानी कि आपका पूरा जो रूम है ये एक ही फैमिली के लिए बनाया गया है। अगर हम लोग को अलग-अलग के लिए फैमिली के लिए बनाया जाता तो हम लोग का स्टेयरकेस की एंट्री इधर से कर सकते थे। तो हम लोग देखते थे, देखते हैं अभी हमारा नेक्स्ट जो फर्स्ट फ्लोर plan है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो फर्स्ट फ्लोर plan में आप देख सकते हैं जैसे कि नीचे किचन नहीं था तो यहाँ पे अग्नेय कोण में यानी कि साउथ ईस्ट कॉर्नर में आपका किचन यहाँ पे दिया गया। किचन का size 13 feet into 8 feet है। किचन के सामने जैसे कि हमेशा होता है आपका डाइनिंग एरिया है एंड आपका यहाँ पे ड्राइंग एरिया भी ऊपर दिया गया है जैसे कि नीचे था। और यहाँ पे आपका साउथ West कॉर्नर में फिर से आपको मास्टर बेडरूम मिल जाएगा। मास्टर बेडरूम का जो साइज़ है वो आपको 14 फीट इंटू 11 फीट है और यहाँ पे आपका बैल्कनी भी है और एक आपका टॉयलेट भी है। इस टॉयलेट का पोजीशन आपको vastu के हिसाब से बेस्ट है। वो मतलब जो तीन पोजीशंस हैं टॉयलेट के वो उसमें से एक है कि, यानी कि आपका West ऑफ नॉर्थ West. और नॉर्थ West कॉर्नर में आपका यहाँ पे स्टेयरकेस है। नॉर्थ West यानी कि वायु का स्थान होता है। स्टेयरकेस के लिए सेकंड बेस्ट पोजीशन होता है, यानी आइडियल पोजीशन, पोजीशन तो स्टेयरकेस का साउथ या West होता है एकदम एग्जैक्ट, बट नॉर्थ West में भी हम लोग दे सकते हैं अगर उन दो पोजीशन में हम लोग का जगह ना हो स्टेयरकेस तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे और एक बेडरूम है। बेडरूम का जो फेसिंग है आपका North Facing है और यहाँ पे आपका नॉर्थ ईस्ट में एक बैल्कनी भी है और एक स्टडी रूम भी है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग का जो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है वो स्टडी रूम के लिए काफ़ी अच्छा माना गया है, बिकॉज साइंटिफिकली भी देखें तो उसमें जो सन के फर्स्ट रेज आते हैं तो फर्स्ट रेज यहाँ पे आपके नॉर्थ ईस्ट में आते हैं, तो उस नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर को आपका स्टडी रूम के लिए काफ़ी अच्छा और काफ़ी शुभ माना गया है और बैल्कनी के लिए भी काफ़ी शुभ यहाँ पे माना गया है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये था हम लोग का plan का डिस्क्रिप्शन। यहाँ plan में जब हम चेक कर रहा था यहाँ पे एक टॉयलेट दिया गया, तो उस टॉयलेट को मैं यहाँ पे हटा दिया बिकॉज एक तो पहला चीज़ क्योंकि आपका यहाँ पे Building का फेसिंग भले East Facing है बट यहाँ पे प्लॉट का फेसिंग North Facing था और फेसिंग में अगर हम लोग आपका टॉयलेट रखेंगे तो पाइप्स यहाँ पे जाएंगे जो कि लुक्स में बिल्कुल आपका अच्छा नहीं लगेगा। और एक चीज़ है, आपका नॉर्थ West कॉर्नर में कभी हम लोग का जो आपका वायु का स्थान है उसमें कभी हम लोग टॉयलेट नहीं रखना सही है vastu के हिसाब से, इसलिए मैंने टॉयलेट यहाँ पे हटा दिया। यहाँ पे दोस्तों अगर आपको टॉयलेट यहाँ पे दो टॉयलेट इस plan में चाहिए तो इस आपका स्टेयरकेस को थोड़ा सा आगे कर सकते हैं, तो इस, इस जगह पे भी यहाँ पे एक साथ दो टॉयलेट रख सकते हैं, तो प्लम्बिंग के लिए भी ईजी होगा एंड vastu के हिसाब से भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि जो कि आपका West ऑफ नॉर्थ West में यहाँ पे टॉयलेट्स रहेंगी। तो ये था दोस्तों आज का हम लोग का vastu tip and plan description. उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे आपका इंजीनियरिंग टिप्स के बारे में। सो दोस्तों अभी हम लोग डिस्कस करेंगे हम लोग आज का इंजीनियरिंग टिप। तो आज के इंजीनियरिंग टिप में हम लोग डिस्कस करेंगे शटरिंग मटेरियल के बारे में। तो शटरिंग मटेरियल अभी जब भी आप कॉलम या बीम या स्लैब में आप यूज़ करें तो ध्यान रखें वो आपका शटरिंग मटेरियल आपका हो प्लाईवुड का या तो आपका स्टील का। सो प्लाईवुड और स्टील ये दो मटेरियल का जो आपका शटरिंग मटेरियल वो बेटर होता है आपका कंस्ट्रक्शन के लिए। उसके बाद आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं जो यहाँ पे कवर ब्लॉक्स यूज़ होते हैं, कवर ब्लॉक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। कवर ब्लॉक्स आपका जो स्टील है और उसका जो कंक्रीट का फेस है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो ढांचा है इसमें जब कंक्रीट डाला जाएगा तो ये जो डिस्टेंस रहेगा, ये डिस्टेंस रहेगा आपका, आपका ये जो रॉड और आपका यहाँ पे outer surface of the concrete के बीच में, तो ये डिस्टेंस रहना भी बहुत ज़रूरी है दोस्तों, बिकॉज अगर डिस्टेंस अगर मेंटेन नहीं रहता है तो आपका रॉड में कोरोशन आ सकता है, आपका स्ट्रक्चर वीक हो सकता है। तो इसके लिए आप जब कॉलम में यूज़ कर रहे, कर रहे हैं आपका शटरिंग मटेरियल, तब ये सब जो वाइट आपको दिख रहे हैं यहाँ पे कवर ब्लॉक्स, इसके थ्रू आप जो गैप है उसको मेंटेन कर सकते हैं। कॉलम में फोर्टी एम एम का गैप रखा जाता है जो कि आपका जो Structural Engineers है वो स्ट्रक्चरल ड्राइंग में मेंशन करके देगा। बीम में थर्टी टू फोर्टी एम एम होता है, स्लैब में फिफ्टीन टू ट्वेंटी एम एम होता है। तो ऐसे करके अलग-अलग मेंबर्स में अलग-अलग कवर होता है, तो वो आप इस कवर ब्लॉक्स के थ्रू मेंटेन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हम लोग का इंजीनियरिंग टिप। ये वीडियो कैसा लगा हमको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो इसी उम्मीद के साथ वीडियो एंड करते हैं कि जहां भी आप रहें स्वस्थ रहें और अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।